Hey everyone, welcome to my channel. This is flavoured recipe. वैसे तो हम लोगों ने बहुत सारे कोफ्ते खाए होते हैं या हम बहुत सारे कोफ्ते घर पे भी बनाते हैं, लेकिन ये जो कोफ्ता है ये बहुत ही अलग, बहुत ही डिफरेंट है और ये खाने में बहुत अच्छा लगता है। अगर आपके पास कोई सब्जी नहीं है और आपके घर मेहमान आने वाले हैं तो ये वाला कोफ्ता आप बनाकर ट्राई कर सकते हैं। इसको बनाना बहुत ही आसान है। इसके लिए सबसे पहले मैं एक पैन गरम करूँगी। ये गर्म होने के बाद इसमें हम लगभग आधी कटोरी ये कच्ची वाली मूँगफली डाल देंगे और मूंगफली को हमको बहुत अच्छे से भुनना है जब तक ये अच्छा सा इसमें क्रंच ना आ जाए। ये मूंगफली सात से आठ मिनट में मीडियम फ्लेम पर हमारी अच्छे से भुन जाएगी, लो मीडियम फ्लेम पे। उसके बाद इसको थोड़ा सा हम ठंडा करेंगे, लगभग दो मिनट। उसके बाद हमको इसका एक पेस्ट बनाना है। इसके लिए एक ग्राइंडर लेंगे, उसमें इस मूंगफली को डाल देंगे। मूंगफली के साथ हम इसमें लहसुन और मिर्ची, ये ऑलरेडी मैंने पीस क्रश करके रखा हुआ है। थोड़ा सा लहसुन लेंगे, लहसुन की कलियाँ और चार से पाँच जितनी तीखी आपको मिर्ची खानी है उतनी लेके इसको ऑलरेडी थोड़ा सा क्रश कर लिया था, तो थोड़ा सा इसमें से लेके इसमें डाल देंगे। और इसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके हमको इसका एक दरदरा सा पेस्ट बना लेना है। बहुत महीन नहीं पीसना है, नहीं तो मूंगफली का क्रंच ख़त्म हो जाएगा। अभी इस तरीके से मैंने इसको पीस लिया है। देखिए इसमें कुछ कुछ खड़ी मूंगफली भी है। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें ये डालेंगे, ये दो उबले हुए आलू हैं, इनको हम ग्रेट कर लेंगे, मतलब घिस लेंगे महीन वाले साइड से। अगर आप घिसना नहीं चाहते या ग्रेटर नहीं है तो हाथ से भी मसल के डाल सकते हैं। ऐसे घिसने से क्या होता है, ये अच्छे से इसमें मैश हो जाता है। इसके बाद हम इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा धनिया चॉप किया हुआ डाल देंगे। बारीक काट के हमको धनिया डालना है। ये लगभग दो दो टेबल स्पून धनिया अंदाज से आप ले लें या लगभग एक छोटी मुट्ठी धनिया को काट लेंगे। उसके बाद इसमें टेस्ट के हिसाब से हम नमक डालेंगे। नमक के साथ थोड़ी सी हल्दी डालेंगे और हल्दी के बाद ये सफ़ेद वाली तिल है, ये ऑप्शनल है, लेकिन अगर आपके पास है तो इसको डाल दें, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है कोफ्ते में। इसके बाद दो चम्मच हम इसमें बेसन डालेंगे और एक चम्मच डालेंगे चावल का आटा। ये सबको डालकर इसको अच्छे से हमको मिला लेना है और मिलाकर एक डो रेडी कर लेंगे। अब हम कोफ्ता बनाना स्टार्ट करते हैं। हाथ में पानी लगाकर इस तरीके से इस छोटी सी लोई लेकर ऐसे गोल करके बीच में हम हल्का सा छेद करेंगे और बीच में ये कटे हुए dry fruits डाल देंगे। इसको थोड़ा सा शाही टेस्ट देंगे, इसलिए मैंने इसमें dry fruits डाला है। ये बादाम और काजू है, इनको छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे और इस तरीके से सारे कोफ्ते हम रेडी कर लेंगे। शेप आप कोई भी दे सकते हैं, चाहे तो गोल भी दे सकते हैं। इसके बाद कढ़ाई हल्का सा गर्म करेंगे और मीडियम फ्लेम पर कोफ्तों को गोल्डन होने तक हम तल लेंगे।
इसको आप नॉर्मल अगर चाय के साथ भी खाते हैं तो ये खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। इसको हम मूंगफली का कोफ्ता कहते हैं और मूंगफली के कोफ्ते को जब हम GRAVY में डालेंगे तो ये और भी अच्छे लगेंगे खाने में। इस तरीके से ये गोल्डन कलर के हो गए हैं, इनको हम बाहर निकाल लेते हैं। अब सारा कोफ्ता हमारा रेडी हो गया है। तेल को खाली करके लगभग एक चम्मच तेल बस इसमें छोड़ देंगे और उसी में जो हमारा बचा हुआ क्रश किया हुआ लहसुन और मिर्ची था उसको डाल देंगे। उसको थोड़ा सा मिलाने के बाद इसमें स्लाइस में कटे हुए लगभग एक medium size के प्याज को हम इसमें डाल देंगे। ये लंबे लंबे स्लाइस में कटे हुए हैं। डालने के बाद इनको अच्छे से हम मिलाएंगे। एक medium size का प्याज मैंने ऐसे काटा है और एक medium size का प्याज मैंने पेस्ट बनाया है, इसको भी इसमें डाल देंगे। इससे क्या होगा, GRAVY हमारी थोड़ी थिक होगी और ये कोफ्ते की GRAVY बहुत ही रिच बनेगी। इस तरीके से हमको इसको थोड़ी देर के लिए भुनना है। फ्लेम को लो कर देंगे, लो मीडियम फ्लेम पर इसको थोड़ा सा भुनेंगे। उसके बाद इसमें एक बड़ा टमाटर बारीक कटा हुआ डाल देंगे। आप चाहे तो टमाटर की प्यूरी भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ बारीक कटा हुआ टमाटर ही डाला है। इसको भी अच्छे से मिला लेंगे। इसके बाद कुछ सूखे मसाले डालेंगे, जैसे हल्दी डालेंगे, टेस्ट के हिसाब से नमक, और एक बड़ा चम्मच हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर। इसके बाद इसमें हम लगभग आधा छोटा चम्मच डाल देंगे गरम मसाला और गरम मसाला डालकर इन सबको अच्छे से मिला लेना है। थोड़ा सा पानी डाल देंगे इसमें और पानी डालकर इनको थोड़ी देर के लिए हम भुनने देंगे। अभी जब तक ये मसाला हमारा भुन रहा है, इसको ढक देते हैं, फ्लेम को लो कर देते हैं और लो फ्लेम पर इसको सात से आठ मिनट तक हम भुनने देंगे। इसके बाद एक पेस्ट बनाएंगे। ये लगभग एक बड़ा चम्मच मूंगफली का मैंने भिगो कर रखा था दो से तीन घंटे। उसमें हम ये थोड़ा सा काजू डाल देंगे और इनका हम एक फ़ाइन पेस्ट बनाएंगे। ये हमारा पेस्ट बन के रेडी हो गया है और ये पेस्ट हमारा GRAVY में जाएगा। इसको डालने से हमारी GRAVY बहुत ही रिच और क्रीमी बनेगी। इसमें कोई भी एक्स्ट्रा CREAM हम ऐड नहीं कर रहे हैं और इसको आप किसी मेहमान को भी सर्व करेंगे तो ये खाने में और देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से मूंगफली और काजू मैंने इसमें डाल दिया है। अभी फ्लेम को हम थोड़ा सा हाई कर देंगे और इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। हमको GRAVY को बहुत पतला नहीं करना है, इसलिए मैंने इसमें लगभग आधा कप ही पानी डाला है। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे लगभग एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। अगर कश्मीरी लाल मिर्च नहीं है तो नॉर्मल लाल मिर्च भी हम डाल सकते हैं। इससे बस थोड़ा सा कलर अच्छा आता है और GRAVY हमारी देखने में बहुत ही अच्छी लगती है। इनको मैंने मिला लिया है। उसके बाद आधा चम्मच मैं इसमें डालूँगी कसूरी मेथी, हाथ से क्रश करके इनको भी अच्छे से मिला लेंगे। थोड़ा सा पानी, तीन से चार चम्मच पानी इसमें और डालकर इसको ढककर थोड़ी देर के लिए हम पकने देंगे। अब ये GRAVY हमारी बनके रेडी हो गई है। फ्लेम को ऑफ करके सारे कोफ्ते इसमें ऐड कर देंगे और ऊपर से इसको धनिया से सजा देंगे। बस ये कोफ्ता हमारा बनके रेडी हो जाएगा। अब आप इसको चावल या रोटी किसी भी के भी साथ सर्व करिए, खाने में बहुत अच्छा लगेगा।
और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें और इस कोफ्ते को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। ये कोफ्ता आप एक बार बनाएंगे तो आपको बार-बार इसको खाने का मन करेगा।